नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे multipurpose channel Pariksha Niketan a unique journey of destination में। और यहाँ पर हम लोग वीडियो के जो री एग्जाम होने वाला है उसके लिए लगातार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं और लगातार Unit Test लगा रहे हैं, जहाँ पर हम लोग हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स, इकोनॉमिक्स सभी के क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं टॉपिक वाइज। तो उसी क्रम में आज हमारे सामने है Unit Test 9, जहां पर UP Special GK के क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं। और ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, इनका एनालिसिस भी बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो बिना समय को बर्बाद करते हुए आज का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उत्तर प्रदेश जीके से, ठीक है, वो आपके सामने है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर पहला आपके सामने लिखा हुआ है, क्या ध्यान से पढ़िएगा। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान स्थित है? तो आपको बताना है कि जो भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान है ये भा-, अ, उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? क्या बागपत में है? बिल्कुल नहीं। नोएडा में है? बिल्कुल नहीं। लखनऊ में है? बिल्कुल नहीं। इज्जत नगर बरेली, ये इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि जो भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान है ये उत्तर प्रदेश के इज्जत नगर बरेली में स्थित है। थोड़ा इनके बारे में समझते हैं। उत्तर प्रदेश में जो भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है ये इज्जत नगर बरेली में स्थित है। यह पशु चिकित्सा और संबंधित क्षेत्रों में एक अत्याधुनिक अनुसंधान सुविधा केंद्र है। मुक्तेश्वर, बेंगलोर, पालमपुर, पुणे, कोलकाता और श्रीनगर इसके क्षेत्रीय परिसरों में से एक हैं। ठीक है, 1925 में इसका नाम बदलकर इंपीरियल वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कर दिया था। तो ये भी आपको याद रखना कि जो वर्तमान में आपका आईवीआरआई है इसका 1925 में नाम बदल के क्या कर दिया था, इंपीरियल वेटरनरी इंस्टीट्यूट कर दिया था, जिसका ठीक है बाद में इसको नाम कर दिया गया बैक्टीरियोलॉजिकल लेबोरेटरी रख दिया गया। लेकिन आफ्टर the independence, स्वतंत्रता के बाद इस संस्थान का नाम बदलकर भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान कर दिया गया। ठीक है, अनुसंधान संस्थान कर दिया गया। और सब संस्थान वर्तमान में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर, ठीक है, नई दिल्ली जिसका हेडक्वार्टर है, इसके संरक्षण में काम कर रहा है। कौन आपका? आईवीआरआई। ओके, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस ऐतिहासिक मेले में हिंदू और मुसलमान दोनों आते हैं? मतलब कि उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा मेला है जहां पे हिंदू धर्म के लोग और मुस्लिम धर्म के लोग दोनों ही आते हैं और दोनों ही पूजा उपासना ये कार्य करते हैं? तो वो है आपका नौचंदी का मेला। तो ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बाबरे बाब मेला, फूलडेल मेला, ये सब नहीं है। नौचंदी का जो मेला है इसमें हिंदू और मुसलमान दोनों ही धर्म के लोग आते हैं। अब इनके बारे में थोड़ा समझते हैं। नौचंदी मेला मेरठ के नौचंदी मैदान में आयोजित होने वाला वार्षिक मेला है। यह मेला लगभग एक महीने तक चलता है और मेरठ नगर निगम द्वारा आयोजित किया जाता है। यह आमतौर पर होली के बाद दूसरे रविवार से शुरू होता है। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जो नौचंदी मेला है कहाँ पर होता है? मेरठ में होता है। ठीक है, कब तक चलता है? एक महीने तक चलता है। इसकी शुरुआत लगभग कब होती है? तो होली के दूसरे रविवार से लगभग इसकी शुरुआत होती है। इस मुख्य प्रदर्शन में देहाती उत्तर प्रदेश में कलात्मक और धार्मिक अनुष्ठानों का पालन किया जाता है। नौचंदी मेला मुख्य रूप से पशु व्यापारी यानी कि जो आपके, अ, एनिमल, अ, अ, व्यापारी होते हैं इनके लिए दिवसीय आयोजन के रूप में 1672 ईस्वी में इसकी शुरुआत की गई थी। नौचंदी मेला सांप्रदायिक सद्भाव का एक दुर्लभ प्रतीक है, जहां जो आने वाले होते हैं वो हिंदू और मुस्लिम दोनों मंदिरों में दर्शन करते हैं। ठीक है, इस आधार पर कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर 1 सही है।
नौचंदी मंदिर बाला और, बा, और बाला मियाँ की दरगाह पर सभी लोग चाहे वो किसी भी धर्म के हों दर्शन करने जाते हैं। मेला खाने के शौकीनों के लिए बहुत ही खुशी की बात है क्योंकि यहाँ पर पूरे भारत के जो डिफरेंट डिफरेंट फूड आइटम्स हैं उनके स्टॉल लगाए जाते हैं और यहाँ पर उनको आप खा सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं। अठारह सत्तावन में भारतीय स्वतंत्रता स्वतंत्रता के प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भी यह मेला लगा हुआ था, तो ये भी बिल्कुल आपको ध्यान रखना है नौचंदी मेला से रिलेटेड। ओके, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर दो था। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का जो लिंगानुपात है वो कितना है वो आपको बताना है। तो ये लिंगानुपात है 1000 पुरुषों पर 1000 पुरुषों पर 912 महिलाएं। ये आपका उत्तर प्रदेश के 2011 की जनगणना का लिंगानुपात है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और ये सब मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पर। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ निम्नलिखित में से किस स्थान से संबंधित हैं? तो जैन तीर्थंकर जो आपके पार्श्वनाथ हैं इनका जन्म हुआ था वाराणसी में, तो ऑप्शन नंबर वन से करेक्ट इसका हो जाएगा। ओके, तो तीर्थंकर जो पार्श्वनाथ हैं ये राजा अश्वसेन और वाराणसी की जो रानी वामा इनके पुत्र थे। उन्होंने सम्मेद शिखर पर निर्वाण प्राप्त किया था, इसलिए कह सकते हैं ऑप्शन वन हमारा बिल्कुल सही है। और ये लगभग 800 ईसा पूर्व में वाराणसी में रहते थे। और ये कौन से नंबर के तीर्थंकर थे? तेईसवें नंबर के तीर्थंकर थे। ठीक है, और उन्होंने संसार को बाद में त्याग दिया था। तीस वर्ष की आयु में वो तपस्वी बने थे। ठीक है, और सम्मेद शिखर पर उन्होंने निर्वाण की प्राप्ति हुई थी और बाद में उनका नाम क्या दिया दिया गया? पार्श्वनाथ दे दिया गया। तो ये भी आपको याद रखना है कि जो पार्श्वनाथ एकमात्र ऐसे तीर्थंकर हैं जिनके 108 नाम हैं। ठीक है, तो 108 नाम किसके हैं? पार्श्वनाथ जी के हैं। और ये जैन तीर्थंकरों में से केवल पार्श्वनाथ को सदैव सिर के ऊपर सर्प मुख्य क्षेत्र के साथ दर्शाया जाता है। दो यक्ष अर्थात यक्ष धरणेंद्र और यक्षी पद्मावती को अक्सर उनके साथ देखा जाता है या दिखाया जाता है फोटो वगैरह में। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर था। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। उत्तर प्रदेश के किस शहर में भगवान शिव के सम्मान में कैलाश मेला आयोजित किया जाता है? आगरा में, वाराणसी में, कानपुर में या फिर लखनऊ में? तो जो आपका आयोजित किया जाता है ये किया जाता है आगरा में। ठीक है, तो आपका जो कैलाश मेला है ये भगवान शिव के सम्मान में कहाँ पर आयोजित होता है? आगरा में आयोजित होता है। यह त्यौहार अगस्त और सितंबर के महीने में आयोजित किया जाता है। यह एक पत्थर के लिंगम के रूप में भगवान शिव की उपस्थिति को मनाने के लिए आयोजित किया जाता है। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर वन था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उत्तर प्रदेश में नगर निगम की कुल संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में जो नगर निगम है इनकी संख्या सत्रह है। ये आपका फैक्चुअल डाटा है। देखो उत्तर प्रदेश में जिले कितने हैं? पचहत्तर जिले हैं और सत्रह नगर निगम है। तो ये आपको डाटा बिल्कुल याद रखना, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उत्तर प्रदेश की जो अगर हम बात करेंगे आबादी की तो वो इतनी है आपकी उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस लोगों की आबादी। भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है। ठीक है, और अगर यूपी को अगर मैं एज ए कंट्री माने तो इसके यहाँ पर चीन, भारत और यूएसए के अकॉर्डिंग इसका जो नंबर है वो पांचवा सबसे बड़ा आबादी वाला देश माना जाएगा। कौन? उत्तर प्रदेश। अगर उसको एज अ कंट्री के रूप में अगर हम बात करेंगे। और उसकी कैपिटल क्या है? लखनऊ है। ठीक है, न्यायिक राजधानी क्या है? इलाहाबाद, जिसका वर्तमान नाम प्रयागराज कर दिया गया है। ठीक है, और 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में जो साक्षरता दर है इसमें वृद्धि हुई है। और ओवरऑल अगर हम उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर यानी लिटरेसी रेट की बात करेंगे तो वो है 67.68, या आप ऐसे याद कर सकते हैं छः सात कॉमा छः आठ, छः सात पॉइंट छः आठ परसेंट है। जिसमें जो पुरुषों की अगर हम साक्षरता दर की बात करेंगे वो सतहत्तर दशमलव दो आठ है और महिलाओं की साक्षरता दर की बात करेंगे सत्तावन दशमलव एक आठ है। ठीक है, और उत्तर प्रदेश का जो लिंगानुपात है नौ सौ बारह महिलाएं हैं ये प्रति एक हज़ार पुरुषों पर, तो ये सारा डाटा आपको उत्तर प्रदेश से रिलेटेड आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश राज्य के साथ जुड़ा हुआ है? धोबिया, ब्रज रासलीला या रामलीला, ये सभी आपके जो लोक नृत्य हैं ये उत्तर प्रदेश राज्य के हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। गाजीपुर जिले का जो धोबिया नृत्य है और पूर्वी जो नौटंकी है ये उत्तर प्रदेश का बहुत ही प्रसिद्ध लोक नृत्य है। तो क्वेश्चन कभी-कभी आपसे ये भी बन सकता है कि जो धोबिया लोक नृत्य है किस जिले का है? गाजीपुर का है, ठीक है। रामलीला एक ऐसी कला है जो भगवान राम के जीवन से जुड़ी है और इसमें नृत्य और रंगमंच का प्रदर्शन भी शामिल होता है। और जो ब्रज की रासलीला है इसमें भगवान श्री कृष्ण और राधा जी के प्रेम से संबंधित प्रदर्शन किए जाते हैं। और जो चरकुला राज्य का एक और लोक नृत्य है, ठीक है, इसमें महिला नर्तकी शामिल होती है जो नृत्य करते समय अपने सिर पर हल्के दीपक के एक स्तंभ को संतुलित करती है, ठीक है। और अन्य अगर हम राज्य के लोक नृत्यों की बात करेंगे, चरकुला हो गया, पे डंडा हो गया, थारू हो गया, धोबिया हो गया, राय हो गया, सायरा हो गया, ये कुछ प्रमुख लोक नृत्य हैं आपके उत्तर प्रदेश के। तो ये सारा आपको बिल्कुल दिमाग में फीड करके रखना है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है आपके लिए, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। प्रसिद्ध बांके बिहारी मंदिर, ये शायद पिछले वाले का आपका वो स्लाइड लग गया है। जो बांके बिहारी मंदिर है वो कहाँ पर, वृंदावन शहर में स्थित है, ये और भी सारी जानकारी है, ठीक है। बांके बिहारी मंदिर की स्थापना तानसेन के गुरु स्वामी हरिदास ने की थी, ठीक है। जो आपका मंदिर नहीं था, अभी पूछा गया था वो शंकर जी से रिलेटेड था, उस उसका ये एक्सप्लेनेशन दिया गया है, तो आप इसको देख सकते हैं, ओके। तो बढ़ते हैं आगे, ये क्वेश्चन नंबर सात था, अब क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जीव वन्य जीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में स्थित है? यानी कि जो कौन सा ऐसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो वो है आपकी क्या चिंचौली है? बिल्कुल नहीं है। चंद्रप्रभा है? हाँ। चूड़धार नहीं है, चिन्नार नहीं है। तो वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा? चंद्रप्रभा, ये आपके उत्तर प्रदेश में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। और यह उत्तर प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र में स्थित है। यह सुंदर पिकनिक स्थल, घने जंगल और राजदारी और देवदारी जैसे प्राकृतिक जो झरने हैं उनसे भरा पड़ा हुआ है, जो हर साल जो आपके पर्यटक होते हैं वो यहाँ पर घूमने आते हैं। और इसकी अगर हम दूरी बात करेंगे तो ये वाराणसी जो आपका फेमस शहर है वहाँ से लगभग सत्तर किलोमीटर की दूरी पर चंद्रप्रभा जो आपका वन्यजीव अभ्यारण्य है यह स्थित है और ये काशी वन्यजीव प्रभाग के अंतर्गत आता है। 1957 में कुल छियानवे सौ हेक्टेयर क्षेत्र को वन क्षेत्र के रूप में चिन्हित किया गया था और चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में इसी को ही विकसित किया गया था, ठीक है। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। निम्नलिखित में से क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर सबसे उत्तर प्रदेश सबसे बड़े जिले की बात करेंगे तो वह आपका लखीमपुर खीरी या प्रयागराज या शाहजहांपुर या सोनभद्र, तो यहाँ पे लखीमपुर खीरी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये नहीं है। सबसे बड़ा अगर हम बाज की बात करेंगे तो Lakhimpur Kheri option number one correct हो जाएगा, ठीक है। यह नेपाल के साथ सीमा पर उत्तर प्रदेश भारत में सबसे बड़ा जिला है। इसकी प्रशासनिक राजधानी लखीमपुर शहर है, ठीक है। लखीमपुर खीरी की बात हो रही है यहाँ पे। लखीमपुर जो खीरी है इसका जो जो जिला लखनऊ विभाजन का एक हिस्सा था और इसका कुल क्षेत्रफल लगभग सात हज़ार छह सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर है। राष्ट्रीय सरकार ने लखीमपुर खीरी को अल्पसंख्यक केंद्रित जिले के रूप में नामित किया था और जो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है ये भी आपके लखीमपुर खीरी में ही स्थित है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश का एकमात्र नेशनल पार्क है दुधिया दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। लखीमपुर लखीमपुर खीरी में बहुत सारी नदियां बहती हैं, शारदा, घाघरा, कोरियाला, उल, सरायन, चौका, गोमती, कथाना, सरयू, मुहाना, ये प्रमुख नदियां हैं आपके लखीमपुर जिले की।
2011 की जनगणना के अनुसार लखीमपुर खीरी, जो कि आप क्वेश्चन यहाँ से ही बन सकता है कि उत्तर प्रदेश का वो कौन सा जिला है जहाँ पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, क्षेत्रफल के नहीं सॉरी सबसे ज़्यादा बड़ा क्षेत्रफल है और उसकी जनसंख्या कितनी है, तो ये भी क्वेश्चन आपसे बन सकता है। तो चार करोड़ इक्कीस लाख दो सौ तैंतालीस यहाँ की जनसंख्या है, जो लगभग लाइबेरिया राष्ट्र या अमेरिकी राज्य के ऑर्गन राज्य के बराबर है। जिले का जनसंख्या घनत्व पाँच सौ तेईस निवासी प्रति वर्ग किलोमीटर है और 2001 से 2011 के दशक में इस जो जिले की जनसंख्या में लगभग पच्चीस दशमलव तीन आठ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई थी। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 पर। रूमी दरवाजा उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो जो रूमी दरवाजा है ये आपके कहाँ पर स्थित है, ये आपको जल्दी से बताना है। तो ये आपके लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में। तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, रूमी दरवाजा एक अविश्वसनीय संरचना है जो लखनऊ उत्तर प्रदेश के बड़ा इमामबाड़ा और छोटा इमामबाड़ा के बीच में स्थित है। नवाब आसफ उद्दौला के शासन के समय सत्रह सौ चौरासी में यह अवधि वास्तुकला या लखनऊ वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। ठीक है, और इस समय अगर मुगल स्थापत्य शैली की बात करेंगे तो उसको भी संरक्षित करने की यहाँ पे एक मुहिम हुई थी, तो उस कारण से इसको उसी शैली बनाने का प्रयास किया गया है। ठीक है, और लखनऊ जानते हैं अपने उत्तर प्रदेश की कैपिटल है और एक ऐतिहासिक शहर भी है। लखनऊ का कुल क्षेत्रफल दो हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, क्योंकि क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि उत्तर प्रदेश की राजधानी का कुल क्षेत्रफल कितना है, दो हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। ठीक है, यहाँ पर कितना ग्रामीण क्षेत्र है, इतना ग्रामीण क्षेत्र है दो हज़ार सत्तावन दशमलव दो नौ वर्ग किलोमीटर और चार सौ सत्तर जो वर्ग किलोमीटर ये शहरी क्षेत्र शामिल है। लखनऊ जिले के आगे तहसीलें, ब्लॉक और सामुदायिक विकास खंडों में धीरे धीरे विभाजित किया गया था। ओके, तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। उत्तर प्रदेश के किस भाग में बांगर मिट्टी को उपरहार मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है? तो उत्तर प्रदेश का क्या पश्चिमी भाग में बांगर मिट्टी को उपहार मिट्टी के नाम से जाना जाता है? बिल्कुल नहीं। क्या पूर्वी भाग में, दक्षिणी भाग में या उत्तरी भाग में? तो पूर्वी हिस्सा है जो उत्तर प्रदेश का, इसको, इसमें जो बांगर मिट्टी पाई जाती है इसको उपरहार मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। बांगर मिट्टी जो उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में उपरहार मिट्टी के नाम से जानी जाती है, इसकी बनावट पीली मिट्टी है। कठोर मिट्टी के कुछ कंकड़ भी यहाँ पर पाए जाते हैं। बांगर मिट्टी एक्चुअली में होती क्या है, ये वह मिट्टी होती है वहाँ पर पाई जाती है जहाँ पे अक्सर बाढ़ वगैरह आती रहती है, बाढ़ का पानी नहीं पहुँच पाता, सॉरी बाढ़ नहीं, जहाँ पे बाढ़ का पानी नहीं पहुँच पाता। इसमें चूने के कंकड़ पाए जाते हैं। पुराने जलोढ़ मिट्टी के रूप में इसको जाना जाता है, या कम उपजाऊ मिट्टी होती है। ठीक है, इसे भूर कहा जाता है अधिक कंकड़ वाले क्षेत्रों को। पंजाब के मैदान में इसे धया के नाम से भी जाना जाता है। तो यानी उपरहार मिट्टी पूर्वी भाग उत्तर प्रदेश में बंगर मिट्टी को, पंजाब में इसको धया के नाम से भी जाना जाता है। और ये मिट्टी उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग उत्तराखंड के कुछ हिस्सों में भी पाई जाती है। तो ये क्वेश्चन नंबर ग्यारह था। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। कर्मा किस जनजाति का लोक नृत्य है? तो उत्तर प्रदेश की जनजाति है जिसका नाम है कर्मा। ये कर्मा है यानी कर्मा एक लोक नृत्य है जो किस जनजाति का, ये खारवार जनजाति का है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, शरदकालीन त्योहार के दौरान मना किया जाता है इस नृत्य को। यह नृत्य गोंडवाना की लोक संस्कृति से संबंधित है। राज्य में छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, झारखंड, महाराष्ट्र, इन सब में ये पाए जाते हैं। पुरुष और महिलाएं ठुमकी, छल्ला, पेरी, झुमकी आदि वाद्य यंत्रों की धुन पर इस पर नाचते हैं। और कर्मा नृत्य की कई शैलियां हैं। सोनभद्र में पांच शैलियां प्रचलित हैं, झूमर, लंगड़ा, ठाडा, लहकी और खेमटा शामिल है। और ये स्पेशल खारवार जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है आपका, भोक्सा जनजाति उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाई जाती है? तो जो भोक्सा जनजाति है ये मुख्यतः उत्तर प्रदेश के बिजनौर और आगरा में पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। इसको बुक्सा जनजाति के रूप में भी जाना जाता है। अगर अन्य राज्यों की बात करेंगे तो उत्तराखंड में भी ये पाए जाते हैं, उत्तर प्रदेश में भी पाए जाते हैं। उत्तराखंड के जो हिमालय के तलहटी क्षेत्र हैं, देहरादून हो गया, नैनीताल हो गया, वहाँ पर ये जनजाति पाई जाती है। और उत्तर प्रदेश में ये बिजनौर और आगरा के जिले में पाई जाती है। इन्हें मेहरा के नाम से जाना जाता है। इनकी जो प्राथमिक भाषा है वो भुक्सा भाषा है। ये इनका जो जो भोक्सा शब्द है ये पर्वतीय बकरी या एक खाद्य मूल शब्द से आया है। अधिकांश भोक्सा एग्रीकल्चर में कार्यरत हैं और मांस और ऊन के लिए ये भेड़ वगैरह को पालते हैं। ओके, तो इनको पहाड़ी गाइड के रूप में भी जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन नंबर तेरह का एक्सप्लेनेशन था। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। निम्नलिखित में से किस वन्यजीव अभ्यारण्य में थारू जनजाति का निवास स्थान पाया जाता है? क्या किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य है या सुहेलदेव वन्यजीव अभ्यारण्य है या हस्तिनापुर या फिर कछवा वन्यजीव अभ्यारण्य? तो जो थारू जनजाति है ये आपकी सुहेलदेव वन्यजीव अभ्यारण्य में इसका निवास स्थान पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। यह उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती और बलरामपुर जिले में स्थित है। ठीक है, सुहेलदेव वन्यजीव अभ्यारण्य। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। इसका कुल क्षेत्रफल चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। इसमें दो सौ बीस वर्ग किलोमीटर का मध्यवर्ती क्षेत्र है। इसके बफर जोन में भावर और रामपुर श्रेणी आदि शामिल है। इसमें कौन कौन सी वनस्पति पाई जाती हैं? शीशम, खैर, जिगरा, हल्दी, ये सब पाए जाते हैं। हल्दू है। वन्यजीव इसमें कौन कौन पाए जाते हैं? बाघ, चीतल, भालू, लंगूर, अजगर, कोकिला, कोयल, कालिस आदि यहाँ पे वन्यजीव पाए जाते हैं। बढ़ते हैं, शायद एक क्वेश्चन आपका मिस हो गया है, कोई बात नहीं है, तो उसको देख लेंगे हम लोग। जो इसका एक्सप्लेनेशन था शायद उसी का क्वेश्चन था। तो ये पूरे पंद्रह क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे और I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। तो इसी प्रकार से हम लोग अगले प्रैक्टिस सेशन में जल्द ही मिलेंगे कल। तो इसी प्रकार से आप प्रैक्टिस करते रहिए और डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे जो हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्वेश्चन का जो लेवल लेकर आ रहे हैं, अलग अलग टॉपिक से जो जो डिफरेंट डिफरेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, सभी को डिस्कस कर रहे हैं। तो आप अपना सपोर्ट बिल्कुल बनाए रखें। और अगर आप पार्टिकुलर चाहते हैं कि किसी पार्टिकुलर टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाएं, जहाँ पे आपको जरूरी अपडेट, जरूरी पीडीएफ सारी आपको वहीं पर मिलती है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय, ध्यान रखिए, thank you.